ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। हम सबको पता है कि मंगलवार का बहुत ही विशेष सा दिन आ गया है और अगर आपकी कोई ऐसी कामना है जो बहुत दिनों से अधूरी है या फिर आपकी फैमिली में बहुत टेंशन या फिर बहुत प्रॉब्लम चल रही है तो ये वीडियो आपके लिए है। बस एक छोटा सा उपाय करना होगा, आपको दो लौंग लेना है और चार हरी इलायची। छोटा सा उपाय करिएगा जिससे आपकी तो मनोकामना पूरी होगी होगी, साथ ही साथ आपके पूरे परिवार के जो कष्ट होंगे वो सारे कष्ट खत्म हो जाएंगे, है ना। तो कॉपी ले लो, पेन ले लो, नोट करते हुए चलेंगे इस उपाय को। मंगलवार पे करने वाले चार महा उपाय की बात इस वीडियो में हम लोग करेंगे। जो उपाय आपके लिए अच्छे हों, आसान हो, आपकी फैमिली के लिए अच्छे हों, कोई सा भी उपाय कर सकते हो, ठीक है ना। चलो सबसे पहले हम लोग उपाय की बात करते हैं। मैंने कितना लिखा था? चार हरी इलायची। तो आपको भी कितनी लेनी होगी? चार हरी इलायची लेंगे, है ना। ले लिया। लेने के बाद में आपको दो लौंग भी लेने होंगे। ध्यान रखिएगा लौंग के जो फूल हों वो गिरे हुए ना हों, टूटे हुए ना हों। अब यहाँ पे समझ लेंगे, यहाँ पे आप सभी को दीपक दिख रहा है, मिट्टी का दिया दिख रहा है, तो आपको इस मिट्टी का दिए को लेना है और इसमें कुछ भी आपको नहीं डालना, ना तो तिल का तेल, घी, बत्ती, कुछ भी नहीं, ऐसे सादा दीपक लेंगे। इस सादे दीपक में सबसे पहले आपको रखना होगा मिश्री, जो चीनी जैसा नहीं होता टेस्ट, जिसका मीठा मीठा सा बड़ा बड़ा दाना होता है, मिश्री लेंगे। और मिश्री को लेने के बाद में आपको इसी के अंदर चार हरी इलायची जो मैंने आपको दिखाई थी, उस चार हरी इलायची को भी इसमें रख देंगे, है ना। रखने के बाद में हमें एक दीपक को और लेना है और वो एक दीपक होगा मिट्टी का दिया, ठीक है ना, सॉरी आटे का दिया। आप अपने घर में ऐसे आटे का दिया, अब जरूरी नहीं है जैसे यहाँ पे बना है चौकोर पंचकोर, ऐसे नहीं, जैसे भी बना सकते हो नॉर्मल सा, वैसे बनाएंगे छोटा सा। इस आटे के दीपक में आपको डालना होगा सरसों का तेल। क्या डालोगे? सरसों का तेल डालेंगे और गोल बत्ती का दिया लगाएंगे। उसके बाद में इसको लेकर के आपको कहीं बाहर नहीं जाना, अपने ही घर में जो बजरंगबली हैं उन्हीं के सामने सबसे पहला काम करना है आटे के उस दीपक को वहां पर बैठ करके प्रज्वलित करना, ठीक है ना, प्रज्वलित करना। प्रज्वलित करने के बाद में आपके पास में जो मिट्टी का मैंने एक दिया दिखाया, उस मिट्टी के दीपक को दूसरे साइड में रख करके भोग लगाना। दीपक को जलाने के बाद ही भोग लगाया जाता, तो आप भोग लगा देना। अब भोग लगाने के बाद में ये दीपक तो जल रहा है, है ना। आपको क्या करना है, जो मैंने आपको दो लौंग दिखाई, जो आपकी प्रॉब्लम है, आपकी समस्या या फिर आपके परिवार की समस्या हो, उनकी समस्याओं का ध्यान करते हुए उन दो लौंग को इसी जलते हुए दीपक में आपको डाल देना है ना। डाल दिया। डालने के बाद में एक पाठ कम से कम, वैसे नियम तो तीन पाठ का है, आप तीन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, वरना एक पाठ आपको हनुमान चालीसा का जरूर करना है। बजरंगबली से विनती करनी है, प्रार्थना करनी है अपने लिए, अपने परिवार के लिए। और उसके बाद में इस भोग लगे हुए मिश्री को और इलायची को आप इसे अपने पूरे घर में बांट देना, सभी को प्रसाद के तौर पे खिला देना। कोई भी समस्याएं, कोई भी तकलीफें आपके घर में नहीं आएंगी। ध्यान रखिएगा, इस उपाय को सुबह के टाइम नहीं करना है, शाम के टाइम पे प्रदोष काल में करना है। किन्हीं तीन मंगलवार या फिर किन्हीं तीन शनिवार अगर आप करके देख लेते हैं तो आपके परिवार में बहुत सारी खुशियां आएंगी, ठीक है ना।
तो पहले उपाय की तो हमने बात कर ली है, आगे बढ़ लेते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, और ये उपाय भी मंगलवार को ही करना होगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, है ना। देखो यहाँ पे आपको एक बेलपत्र दिख रही है। पहले तो बात करते हैं कि इस बेलपत्र के लेने से हमें बेनिफिट क्या होंगे। अगर मान लीजिए कि आपकी कोई भी ऐसी विशेष हैं, इच्छाएं हैं जो आपने पशुपति व्रत के बाद भी पूरी नहीं हो पाई हैं, तो आप इस उपाय को इस मंगलवार पर करना। क्या करेंगे, आपको लेनी होगी तीन बेलपत्र, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी, है ना। उन तीन बेलपत्र पे आपको किसी भी सिंदूर से या फिर लाल चंदन से या फिर पीले चंदन से कैसे भी करके आपको उस बेलपत्र के ऊपर राम लिखना है। तीन बेलपत्र के ऊपर क्या लिखोगे, राम, जैसे मैंने लिख दिया। सिर्फ और सिर्फ बड़े पत्ते पे लिखना, तीनों पत्तों पे नहीं लिखना, सिर्फ एक पत्ते पे आपको राम लिखना है, बड़े वाले तीन की तीनों बेलपत्र पे लिख देना। लिखने के बाद में आपके ही घर में जो बजरंग बली हो उन्हीं के चरणों में आपकी जो भी कामना हो, जो भी विशेष हो, आपको भगवान बजरंग बली के पास में उन तीन की तीनों बेलपत्र को राम लिखा हुआ आपको अपनी इच्छा कह के समर्पित करना है ना। बेलपत्र समर्पित करने के बाद में हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद में आप उन तीनों बेलपत्र को उठा लेना और आपके ही घर में जो भोले शंकर का शिवलिंग हो उन्हीं के ऊपर आपको कुंदकेश्वर महादेव के नाम से आपको एक एक करके उन्हीं बेलपत्र को जो चढ़ाया था बजरंग बली के पास में उसको समर्पित कर देने से आपकी बरसों पुरानी जो भी मनोकामनाएं होंगी, जो भी विशेष होंगी, पूरी नहीं हो पा रही हैं, वो सारी इच्छाएं बहुत जल्दी पूरी होंगी, है ना। करिएगा जरूर, भूलना किसी को भी नहीं इस उपाय को। तो दो उपाय की हमने बात कर ली है, आगे बढ़ लेते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। लेकिन ये उपाय भी बेलपत्र से ही करना है, लेकिन कैसे करना है, उसके क्या फायदे हैं, उससे पहले जल्दी से करेंगे वीडियो को लाइक। और मेरे जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं तो जल्दी से चैनल को subscribe करिएगा, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हमने दूसरे उपाय में क्या लिया था, तीन बेलपत्र। अब इस उपाय को करने से फायदे क्या होंगे कि अगर कोई भी व्यक्ति आपके घर में क्रोध कर रहा है ना, बिना मतलब से आपके घर में लड़ाइयां बढ़ा रहा है, बढ़ रही हैं, तो आप इस उपाय को करेंगे, है ना। उसके लिए हमने दूसरे उपाय में तीन बेलपत्र लिया था, इसमें आपको सात बेलपत्र लेनी है। कितनी? सात बेलपत्र लेंगे। इस सात बेलपत्र पे कुछ लिखना नहीं है, कोई बिंदी नहीं लगानी, कुछ नाम नहीं लेना। इन सात बेलपत्र को फिर से वही काम करेंगे, बजरंग बली की कोई भी फोटो, मूर्ति, प्रतिमा हो, उन्हीं के पास में सात की सातों बेलपत्र आपको समर्पित करनी है बालाजी के नाम से। किसके नाम से समर्पित करोगे? बालाजी के नाम से। ये उपाय सुबह करना चाहो सुबह करो, शाम को करना चाहो शाम को करो, है ना। बालाजी के नाम से समर्पित किया, फिर थोड़ी देर बैठ करके प्रार्थना करने के बाद में जो सात बेलपत्र समर्पित किया है, ध्यान रखिएगा सात की सातों बेलपत्र एक साथ चढ़ाएंगे, एक एक करके नहीं चढ़ाना है। बालाजी के नाम से चढ़ा दिया, फिर थोड़ी देर के बाद में उन सात बेलपत्र को उठा लेंगे और फिर से वही काम करेंगे जो आपके घर में बजरंग भोले शंकर का शिवलिंग हो, उनके ऊपर जब आप उन सात बेलपत्र को समर्पित करेंगे तो जो व्यक्ति आपके घर में क्रोध कर रहा है, गुस्सा कर रहा है, आपका जीना मुश्किल कर दिया है, उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल करके हाटकेश्वर महादेव के नाम से उन सात की सातों बेलपत्र को जो भी व्यक्ति मंगलवार के दिन या फिर शनिवार के दिन करके देख लेता है तो उनके घर में कभी कोई इंसान क्रोध नहीं करता, कभी कोई इंसान गुस्सा नहीं करता, पूरी फैमिली पूरा परिवार उनका हमेशा खुश रहता है, ठीक है ना। करके ज़रूर देखिएगा इस उपाय को। तो यहाँ पे हम सभी लोगों ने बात कर ली है अपने तीन उपाय की। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के अपने सबसे छोटे और बहुत ही ज़्यादा आखिरी उपाय की। बहुत ही छोटा सा उपाय, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा काम कर दो ज़रूर, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मेरे जितने भी भाई बहन मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, जल्दी से चैनल को subscribe करेंगे, है ना। देखो भाई, समझने की कोशिश करते हैं इस उपाय को। यहाँ पे आप सबको एक फैमिली दिख रही है जो कि एकजुट है। तो आपके घर में अगर इस ऐसा माहौल नहीं है, मतलब कहने का है कि अगर काफ़ी लोग बहुत लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, मतलब ऐसा होता है ना कि एक इंसान दूसरे की चुगली कर रहा, वो उनसे लड़ाई बिजा रहा है, वो उनसे लड़ाई बिजा रहा है, ऐसी कंडीशन अगर आपके घर में बन गई है ना, तो आपको क्या करना होगा, लेना होगा लड्डू, है ना। मार्केट में अवेलेबल है, मार्केट में नहीं जा सकते हो तो घर पर भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना। लेकिन लड्डू लेना है, कितनी, पांच लड्डू आपको लेने होंगे, गिन करके पांच लड्डू, कोई सा भी, बेसन का हो, बूंदी वाला हो, कोई भी लड्डू ले लो। और साथ ही एक मिनट, और साथ ही साथ आपको इस तरीके से एक पीपल का पत्ता भी लेना है। पीपल का पत्ता नया हो नया ले लो, पुराना है पुराना ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना। पीपल के पत्ते को लेंगे, आपके ही घर में, कहीं भी बाहर मत जाना, आपके ही घर में जो बजरंग बली की फोटो मूर्ति प्रतिमा हो, एक दीपक प्रज्वलित करने के बाद में, जलाने के बाद में आपको क्या करना है, उसी पीपल के पत्ते को रख करके जो आपके पास में लड्डू है ना, उन लड्डुओं को आपको एक एक करके रख देना है। पांच के पांच लड्डुओं का भोग लगाना है। जो दीपक आपने प्रज्वलित किया था, जब वो दीपक ठंडा हो जाए, बुझ जाए, फिर पीपल के पत्तों के साथ में आप उन लड्डुओं को भी उठा लेना। और जो उतने भी व्यक्ति आपके घर में वर्तमान समय में रहते हैं, प्रेजेंट टाइम में रहते हैं, उन सभी लोगों को अगर प्रसाद के तौर पे उन पांच लड्डुओं को आप दे देंगे तो आपके घर में हमेशा एकता बने रहेगी। जैसे इस फोटो में एक प्रेम दिख रहा है, ऐसे ही आपके घर में भी प्रेम बढ़ेगा, आपके बच्चे ठीक से बातें करेंगे, आपके हस्बैंड वाइफ ठीक से रहेंगे, पूरी फैमिली खुश रहेगी। आपको फिर किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। करके देखिएगा इस उपाय को, जिससे आपका पूरा परिवार खुश रहेगा। तो मैंने कोशिश की आप सभी को बहुत ही अच्छा समझाने की। बाकी कुछ पूछना है, नहीं समझ में तो उसके लिए आप बिल्कुल टेंशन ना लें, परेशान ना हो। आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज पे बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो करें, जिसके लिए आपको सर्च करना होगा द natural planet 108। वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। और हाँ, वीडियो को शेयर भी ज़रूर किया करिए, जितने ज़्यादा लोगों तक आप शेयर कर सकते हैं। और हाँ, चैनल को subscribe करिएगा जिसने अभी तक नहीं किया, और वीडियो को लाइक तो सभी को करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।